जिस है। हमारे आयुर्वेद में बताया गया है कि यदि हम शरीर के इन चार स्थानों पर तेल लगाते हैं तो उससे हमारा शरीर खुद अपनी बीमारियों को साप्ताहिक ठीक करता है। और सबसे अच्छी बात तो यह है कि इसमें ज्यादा समय भी नहीं लगता है और कोई खर्चा भी नहीं आता है, बल्कि आपके शरीर को ही लाभ प्राप्त होता है और आप बहुत सारी बीमारियों से बच जाती हैं। तो आइए जानते हैं कि आखिर वो कौन सी जगह है जहां पर हमें तेल लगाना चाहिए और हमें किस तरह का तेल लगाना चाहिए और किस समय पर लगाना चाहिए। इस वीडियो में आपको सब कुछ बताया जाएगा। बस आप धैर्यपूर्वक इस वीडियो को पूरा देखें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि यह महत्वपूर्ण जानकारी जो है वो आपके सारे प्रियजनों तक भी पहुंच सके। एक बार की बात है, एक गुरु जो आयुर्वेद के बहुत बड़े ज्ञाता थे, वह अपने शीशे से कह रहे थे कि बेटा, क्या आपको पता है कि हमारा शरीर किससे बना है? हमारा शरीर पांच तत्वों से बना है। इन पांच तत्वों में प्रोटीन, विटामिन, ये सभी चीजें आती हैं और हमारे शरीर में तीन दोषी पाए जाते हैं, वात, पित्त और कफ दोष। और हमारी हर बीमारी की जड़ जो है वह ये तीनों दोषी होते हैं, क्योंकि अगर हमारे शरीर में वात बिगड़ता है तो 60 से 70 परसेंट बीमारियां आती हैं और अगर पित्त बिगड़ता है तो 15 से 20 परसेंट बीमारी आती है और अगर हमारा कफ भी करता है तो हमारे शरीर में 5 से 10 प्रतिशत बीमारियां आती हैं। ये तीनों दोस्त हमारे शरीर में पाए जाते हैं। जब आपकी बाल्य अवस्था होती है, यानी जब आप जन्म लेते हैं, तब से लेकर चौदह वर्ष की उम्र तक का जो समय रहता है, इसमें कफ प्रवृत्ति ज्यादा होती है। इस समय हमारे शरीर में कफ ज्यादा बनता है। यह प्रकृति की देन है और यह काफी इसीलिए बनता है क्योंकि हमारा शरीर ग्रो करता है। इस समय कफ बनना बहुत जरूरी भी है, लेकिन हमें इस पर ध्यान देना है कि हमारा जो कफ रहती है इस समय हमारे शरीर में पीते परिवेश सबसे ज्यादा होता है, यानी इस समय हमारे शरीर में पित्त बनता है। इसीलिए हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि हम ऐसी चीजें न खाएं जिससे हमारा पीठ बिगड़े, क्योंकि अगर पीठ बढ़ गया तो हमारे शरीर में 15 से 20 प्रतिशत बीमारियां आ सकती हैं। इसके बाद आती है वृद्धावस्था, ये साथ ही ऊपर की उम्र की होती है। इस समय हमारे शरीर में बहुत ज्यादा वाट बिगड़ता है और वाट बढ़ने की वजह से 60 से 70 प्रतिशत बीमारियां हमारे शरीर में आ जाती हैं। पांच तत्व और तीन दोस्तों में जब भी कोई कमी आती है तभी हमारा शरीर बीमार पड़ता है, अन्यथा हमारा शरीर बीमार नहीं होता है। बहुत से लोग कहते हैं कि भगवान ने हमें यह कष्ट दिया है, वह कष्ट दिया है, इतनी गंभीर बीमारियां भी टीबी दे दी, कैंसर, थायराइड दे दिया, लेकिन ये सारी बीमारियां इंसान सेमी पालता है, क्योंकि हमारी प्रकृति तो ये कहती है कि आप प्रकृति से प्राप्त भोज्य पदार्थ खाएं, लेकिन आप क्या करते हैं? आप बर्गर, चाउमीन ये सभी खाते रहते हैं। आयुर्वेद कहता है कि आप पानी पीने का सही तरीका अपनाएं, लेकिन नहीं, आपको तो फ्रिज का पानी पीना है, कोल्ड ड्रिंक पीना है। अगर आप प्रकृति के नियमों के हिसाब से नहीं चलेंगे, आयुर्वेद के नियमों को नहीं अपनाएंगे तो आपका शरीर तो बीमार होगा ही, इसमें भगवान क्या कर सकते हैं। लेकिन अगर आप आयुर्वेद के नियमों को अपने जीवन में अपना लेते हैं तो जीवन भर आपका शरीर बीमार नहीं पड़ेगा। फिर गुरु उनसे कहते हैं कि बच्चों, आज मैं तुम्हें चार ऐसे अंग बताऊंगा पर तेल लगाने से आपके शरीर में कभी कोई बीमारी नहीं होगी और इससे आपके तीनों दोस्त भी संतुलन में रहेंगे और आपके शरीर में कभी भी पांच तत्वों की कमी नहीं आएगी। बच्चों, जो चार अंग हैं उनमें से सबसे पहला है आपकी नाभि, दूसरा है आपके पैर के तलवे, तीसरा है आपकी नासिक और चौथा अंग है आपका से। ये चार सबसे महत्वपूर्ण अंग है और इन चारों अंगों पर आपको यह ध्यान रखना है कि कब और कैसे लगाना है। तो सबसे पहले हम जानते हैं नाभि के बारे में। बच्चों, यह आपके शरीर का सबसे महत्वपूर्ण अंग है क्योंकि यह आपकी बेहद दस हजार नाड़ियों का केंद्र है। यह एक ऐसा केंद्र है जो सबसे अधिक नाड़ियों से जुड़ा हुआ है। यह जो आपकी नाभि है वो आपके पूरे शरीर से संबंधित है। जब आप नाभि में तेल का प्रयोग करते हैं तो उससे पूरे शरीर की नाड़ियां प्रभावित होती हैं। पूरे शरीर में ठीक प्रकार से ऊर्जा का संचार होता है। आप और भी ऊर्जावान और जवान महसूस करते हैं। आपने देखा होगा कि जब छोटा बच्चा जन्म लेता है, जब वह बहुत छोटा होता है तो उसके माता-पिता उसके पूरे शरीर पर तेल की मालिश करते हैं, क्योंकि उस समय शरीर पर तेल की मालिश करने से हड्डियां मजबूत होती हैं। इसीलिए आपको भी नाभि में तेल लगाना है और आपको शुद्ध सरसों का तेल लगाना है। किसी भी कंपनी का तेल आपको नहीं लेना है क्योंकि वह शुद्ध नहीं रहता है। उसमें विविध प्रकार के केमिकल होते हैं जो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। अगर आप उन दोनों में कंपेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो शुद्ध सरसों का तेल होता है वह थोड़ा गाढ़ा होता है और थोड़ा बहुत गंदा भी भी होता है। लेकिन जो तेल आप बाजार से खरीदते हैं वह कुछ साफ दिखाई देता है क्योंकि उस तेल में केमिकल डाले गए होते हैं जिससे वह तेल साफ हो जाता है। इसीलिए आपको सरसों के बीज खरीदने हैं और अपनी आंखों के सामने उनका तेल निकलवाना है और फिर उसी तेल का प्रयोग आपको करना है और रात को सोते समय आपको अपनी नाभि पर उस तेल को लगाना है। नाभि में तेल लगाने का सबसे पहला लाभ यह है कि जब आप नाभि में तेल लगाते हैं तो इससे आपकी जठराग्नि बढ़ती है।
अग्नि आपके पाचन में कार्य करती है, लेकिन जब आपकी जठराग्नि मंद हो जाती है तो आप जो भोजन करते हैं उसका पाचन ठीक प्रकार से नहीं हो पाता है, वो आपके शरीर को लग ही नहीं पाता है, जिससे आपको भूख कम लगती है और फिर वह भोजन पेट में सड़ने लगता है। तो नाभि में तेल लगाने से यह जठराग्नि जो है ये बढ़नी शुरू हो जाती है और भोजन आपके शरीर को ठीक प्रकार से लगता है। और जब भोजन ठीक प्रकार से पचता है तो उसे जो पाचक रस निकलते हैं वो भी ठीक प्रकार से निकलते हैं और आपके शरीर में पोषक तत्वों की पूर्ति कर निकासी नहीं होता है।
उनके लिए बहुत उपयोगी है। और मासिक चक्कर में जो महिलाओं को आदि की वेदना होती है उसमें भी यह उपयोगी है। और मूत्र विकार, यूरिन से संबंधित कोई भी समस्या अगर आपको या फिर किसी व्यक्ति को रहती है तो उसके लिए भी यह उपयोगी है। तो यह अपान वायु को संतुलित करता है, जिससे भी विभिन्न प्रकार के फायदे मिलते हैं। नाभि में तेल लगाने का तीसरा सबसे बड़ा फायदा यह है कि इससे हमारी त्वचा अच्छी रहती है, त्वचा पर ग्लो आता है। आपने सुना होगा कि जब हमारे होंठ फटते हैं तो हमारे दादा परदादा यह कहते थे कि नाभि में तेल लगा लो ठीक हो जाएंगे, और हाँ, ऐसा होता भी है। नाभि में तेल लगाने से कभी होंठ नहीं पड़ते हैं, स्किन की ड्राइनेस खत्म हो जाती है, चेहरे पर चमक आती है, झुर्रियाँ नहीं पड़ती है। इसके अलावा हमारे साइड में बहत्तर हजार नारियां हैं, जब यह रुक जाती है, अवरुद्ध हो जाती है, तो इनमें प्राण का संचार ठीक से नहीं होता है, जमीन में प्राण का संचार ठीक से नहीं होता है, जिससे आपको आलस आने और आपका मस्तिष्क ठीक से काम नहीं कर पाता है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यह जो बहत्तर हजार नारियां हैं, यह सीधे आपके दिमाग से संबंधित है। और जब आप नाभि में तेल लगाते हैं तो यह नारियां खुल जाती है, इससे प्राण का संचार ठीक होता है और शरीर ऊर्जावान बनता है, मस्तिष्क से बहुत ही अच्छे से कार्य करता है। दूसरा स्थान है आपके पैरों के तलवे। सारी नसें पैरों के तलवे से जुड़ी होती है, इसीलिए कहा जाता है कि सुबह सुबह जो मॉर्निंग वॉक करता है, नंगे पांव जमीन पर या फिर हरी घास पर चलता है, तो उसकी आंखों की रोशनी कभी कम नहीं होती है। और पैर के तलवों पर यही शुद्ध सरसों का तेल लगाना है। जब आप उन्हें जाएं तो आपको सबसे पहले अपने पैरों को गुनगुने पानी से धो लेना है, फिर उन पेड़ों को अच्छे से पूछ लेना है। पहुंचने के बाद जब आपके पैर एकदम सूख जाए तब आपको एक कटोरी में सरसों का तेल लेना है और उसे अपने पैरों के तलवों पर लगा रहा है। इसके बाद में अगर आपके घर में कांसे की कटोरी है तो उसे अपने पैरों में मालिश करनी है, क्योंकि कांसे के बर्तन से शहरी में जितने भी विषाक्तता रहती है वह बाहर आ जाती है। कांसे के बर्तन से जब हम पेरू में में घर्षण करते हैं तो आपके पैर थोड़े काले होना शुरू होते हैं। इससे शरीर में विषाक्त कम होता है। जिसके पैर के तलवे कम काले होते हैं उसके शरीर में विषाक्त है और जिनके पैरों के तलवे ज़्यादा खाली होते हैं उनके शरीर में विषाक्त ज़्यादा रहती है। अगर आपके घर में आपकी माता है, आपकी पत्नी है, तो आप उनसे अब वह यह सब खत्म हो जाती है। जब आप सोचेंगे तो सीधा चार बजे आपकी आंखें खुलेंगी, आपको गहरी और अच्छी नींद आएगी, आपकी चिंता डिप्रेशन सब खत्म हो जाएगा। अब हम जानते हैं तीस राउंड जहां पर हमको तेल लगाना है वो है हमारा सर। सर्दियों के मौसम में जब आप शाम को नहीं आते हैं, लेकिन आप गर्मियों के मौसम में शाम को अवश्य नहाते हैं, तो नहाने के बाद अपने बालों को।